नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 17 फरवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शुक्रवार का है। शुभकृत नाम संवत्सर है। सूर्य का उत्तरायण चल रहा है। शिशिर ऋतु है। माघ महीना है। कृष्ण पक्ष की बारहवीं तिथि है। नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा है। योग सिद्धि है। दिन का जो करण है वह कौलव है और जो रात का करण है वह तैतिल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह आठ बजकर तेईस मिनट से लेकर नौ बजकर उनचास मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट से लेकर एक बजकर पाँच मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर बारह बजकर इकतालीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर तीन बजकर बत्तीस मिनट से लेकर चार बजकर अट्ठावन मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा धनु राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा नेपच्यून के साथ लाभ योग करने जा रहा है और हर्षल के साथ त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है, जो एनर्जी लेवल है, जो पॉजिटिवनेस है, वो काफ़ी सही तरीके से देखी जाएगी। जो भी काम आप हाथ में लोगे पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे काफ़ी अच्छी सलाह मिल सकते हैं, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कुछ अच्छे लाभ आपको मिल सकते हैं। कुछ अच्छी संकल्पना या फिर आइडियाज आपके मन में आ सकते हैं जो कि फ्यूचर में जाके आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन मिथुन राशि। मिथुन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके लाभ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आप दोनों में जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार भविष्य के बारे में अगर आपकी कोई सोच है, अगर आप कोई विचार कर रहे हो आपके करियर के मामले में, तो उसके संदर्भ में भी कुछ अच्छे इंट्यूशंस आज के दिन आपको मिल सकते हैं। काफ़ी अच्छा दिन है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। कार्य क्षेत्र के बारे में कुछ अच्छे इंट्यूशंस, अंत प्रेरणा भी आज के दिन आपको मिल सकती है। सिर्फ स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं या फिर नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो आज आपके जो अंदाज है वह सही साबित होते हुए नजर आएंगे। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हारमोनी अच्छी देखी जाएगी। आज के जो दिन आप थोड़ा आराम करना पसंद करोगे, घर पर रहना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है बिजी डे साबित हो सकता है, लेकिन जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी आज आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी जो बातें हैं जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से होगी। दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। दिन काफी अच्छा है आपका। आज के दिन आपको आपकी जो भी सेविंग्स है या फिर पैसे के इन्वेस्टमेंट के बारे में कुछ अच्छे इंट्यूशंस आ सकते हैं। कुछ आपके जो मनी है, पैसे हैं, वो सेविंग के बारे में भी कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ सकती है। उसी प्रकार घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस, एनर्जी लेवल बहुत अच्छी देखी जाएगी। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, दोनों में जो हार्मनी है बहुत अच्छी देखी जाएगी। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। खास करके अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे ईजी मनी आज के दिन आपको मिल सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है ज़्यादा घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। सिर्फ उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा सा ध्यान देना होगा। दिन काफ़ी अच्छा साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और, और आप ही के राशि में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आज के दिन आपको आ सकते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है।
आपके व्यय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें आज के दिन आपको मिल सकते हैं, कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। अगर आप नए जॉब के बारे में सोच रहे हैं तो उसके बारे में भी कुछ अच्छी अच्छी खबर आज के दिन आपको मिल सकती है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 17 फरवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।